बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस वीडियो के अंदर आपको मैं लो कॉस्ट Journal Books बनानी सिखाऊंगा अमेज़ॉन के अंदर। सबसे पहले तो मैं अमेज़ॉन डॉट कॉम के ऊपर आया हूँ। आप यहाँ पे आकर देखें, मैंने सिंपली आके Journal Books लिखा है और आप ये देखें कि इस बुक्स के कितनी ज़्यादा ये बुक सेल होती है। लुक एट दैट, ये फीडबैक रेटिंग फीडबैक्स इनको मिली हुई है और ये रेटिंग आप देख लें और ये नौ डॉलर की बुक ये बेच रहे हैं। This is unbelievable. Paper bag में आपको बुक बनानी सिखाऊंगा। बड़ी लो कॉस्ट ये बुक्स हैं और you can make excellent money. ये आप नीचे आते जाएं, ये देखें ये उन्नीस डॉलर की बेच रहा है, सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टीन फीडबैक है, फोर पॉइंट सिक्स रेटिंग है। ये बहुत ज़्यादा किताबें सेल होती हैं और लो कॉस्ट बुक्स हैं। मैं इसके अंदर आपको बनाने सिखाऊंगा और कंपटीशन भी कोई इतना ज़्यादा नहीं है। अगर आप यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड पे अगर मैं फाइव स्टार रेटिंग के रिव्यूज़ के ऊपर क्लिक करूँ तो ये आपको बता देगा बेसिकली इसके अंदर सेवेंटी थाउजेंड बुक्स हैं Journal Books के अंदर। ठीक है, जो इसके अंदर कुछ थोड़ा सा कंपटीशन ज़रूर है, लेकिन एनीथिंग लेस देन फिफ्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड आपकी बुक्स बहुत अच्छी सेल हो सकती हैं। आप कर क्या सकते हैं कि जब आप इवन दो सेवेंटी थाउजेंड बुक्स जो है Journal Books के अंदर लोगों ने बनाई हुई हैं और बेच रहे हैं मार्केट प्लेस के अंदर, आप अपने आप को ये कह के जिसको कहते हैं कि डिसअपॉइंट नहीं कर सकते कि जिसके अंदर तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा। भाई अगर हर इंसान ये सोचना शुरू कर दे तो nobody is going to make any money. आपने कंपेटिटिव बनना है मार्केट के अंदर, बल्कि ये अच्छी चीज़ है। अगर कंपटीशन है तो people is actually buying that stuff. Journal Books इतनी लो कॉस्ट है जो अमेज़न के ऊपर बनती है कि लोग इसको ख़रीदते हैं। तो आपने सिंपली करना क्या है कि यहाँ से आके आपने सर्च कर लेना है ऐसे, और अनलिमिटेड क्वांटिटी है। देखें आप, ये बड़ी लो कॉस्ट बुक्स हैं और लोग क्रेजी क्वांटिटीज़ में ये बिकती हैं। मैं इस वीडियो में आपको पूरी ये बुक बनाना सिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आप एक और काम कर सकते हैं, Journal Books पे आप लिखें, स्पेस दें और उसके बाद मैं सिंपली लिखता हूँ फॉर किड्स। फॉर किड्स अगर आप लिखें, ये देखें जर्नल बुक फॉर किड्स भी हैं। किड्स की किताबें जो है ना, जिसमें एनिमल इलस्ट्रेशंस हैं, फ़नी स्टोरीज़ हैं, जोक्स हैं, क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं, ये बहुत ज़्यादा बिकती हैं। मैं आपको आज तो एक लो कंटेंट बुक बनानी सिखाऊंगा, फर्दर भी मैंने इसके अंदर वीडियोस बनाई हुई हैं, आप मेरे चैनल्स पे किंडल्स की वीडियोस देख सकते हैं। तो you guys can literally make a living out of it. ठीक है, मैं जर्नल फॉर किड्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि आपको ये किड्स की आ गई है कि किड्स के जर्नल कैसे बनते हैं। बड़ी लो कॉस्ट बुक्स होती हैं। ये, ये फ्रंट एंड कवर आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। All the way scroll down करिए, ये बेस्ट सेलर है, ठीक है। Look at that, look at that the rating, ठीक है, फोर पॉइंट सेवन इसको फीडबैक मिली है। Look at that the rating, और जितने लोग परचेज़ करते हैं वो सभी रेट नहीं करते हैं। तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इसके ऊपर ही रहूँ तो बारह हज़ार लोग इसके तो आपको बाय कर चुके हैं साठ डॉलर के ऊपर। सो दिस इज़ अनबिलीवेबल, ठीक है जी। Take a look right here, everybody is selling. तो ये this is a very good opportunity. मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने लो कॉस्ट Journal Books जो हैं अमेज़न के ऊपर कैसे बनानी है। सबसे पहले मैं आपको अपॉर्चुनिटी दिखाना चाह रहा था, बहुत ही आसान काम है। Let's go back to our calculator, K D P calculator. तो आपने सबसे पहले क्या काम करना है, इस पेज का मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी दे दूंगा। Amazon Kindle पे आपने आ जाना है, या आप टॉप पे देख रहे हैं K D P dot Amazon dot com slash cover hyphen calculator. इस कैलकुलेटर पे आके हमने कुछ स्पेसिफिक जो है डिज़ाइन ऑलरेडी सेलेक्ट कर लेना है अपने यहाँ पे, ताकि जब हम कैनवा के अंदर इसको डिज़ाइन करेंगे तो हमारा ये नहीं है कि हमारी इलस्ट्रेशन पेज से बाहर जा रही हैं या क्रुकेड हुई हैं, टूटी हुई हैं, तो वो बिल्कुल अनप्रोफेशनल लगती है और वो अप्रूव भी नहीं करेगा अमेज़ॉन इस तरह की चीज़ें। तो ये काम कर लेने से इन्होंने ऑलरेडी आपको ये कैलकुलेटर दिया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर कितना सिंपल है ना, बच्चों की तरह हमने यहाँ से चीज़ें सेलेक्ट करनी है, मैं आपको दिखा रहा हूँ और उसके बाद आपने सिंपली अपनी बुक कैनवा में बना के पब्लिश कर देनी है। अच्छा जी, इस कैलकुलेटर पे आके सबसे पहले आपने क्या करना है, एंटर योर बुक इन्फॉर्मेशन। मैं यहाँ से बाइंडिंग टाइप आप देख रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करें, सिंपली आप यहाँ से पेपर बैक को सिलेक्ट करें, ठीक है जी। इंटीरियर टाइप जो है इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ से ब्लैक एंड वाइट मुझे चाहिए इंटीरियर, क्योंकि ये लो कॉस्ट Journal Books हैं तो हमें ब्लैक एंड वाइट ही इसमें सेलेक्ट करना है। पेपर टाइप है, इसके ऊपर आप क्लिक करें और सिंपली वाइट पेपर को सिलेक्ट कर लें। पेज टर्न डायरेक्शन है कि लेफ्ट से राइट होना चाहिए, राइट से लेफ्ट होना चाहिए, इसके ऊपर क्लिक करें, हम कहते हैं जी लेफ्ट टू राइट, ठीक है, या राइट से लेफ्ट भी कर सकते हैं, लेकिन वो डजेंट मेक एनी सेंस। अच्छा जी, मेजरमेंट यूनिट जो है इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करें तो यहाँ से आपने इंचेस सेलेक्ट करने है, याद रखिएगा। इंटीरियर ट्रिम साइज यहाँ पे आप क्लिक करें, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इस बुक के लिए जो लो काउंट Journal Books मैं बनाना चाह रहा हूँ, लेट्स से हम इस वीडियो के अंदर मैं आपको किड्स की एक किताब, एनिमल की किताब की डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाऊंगा कि उसके अंदर लो कॉस्ट हमने जर्नल कैसे बनाना है। तो आपने सिंपली आपने ये स्पेसिफिकेशन आप देख रहे हैं 7.5 इंचेस में टाइम्स 9.25 इंचेस, ठीक है जी, विड्थ और हाइट में। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद वो आपको पूछ रहा है कि पेज काउंट कितने पेजेस की आपकी बुक होगी। हम 100 पेजेस, 200 पेजेस, जितने ज़्यादा मर्जी पेजेस की बना सकते हैं। लेट्स से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं सिंपली कि मैं सिर्फ 50 पेजेस रखता हूँ और 50 पेजेस की बुक लेंगे। जब आप ये सारा कुछ फिल कर लेंगे, आपने कैलकुलेट डायमेंशन के ऊपर क्लिक करना है, तो क्या होगा कि अमेज़ॉन का ये कैलकुलेटर आपको इस तरह से डायमेंशन, आपकी किताब की सारी डायमेंशन आप ये देख रहे हैं थ्रू आउट दिखा रहा और एक टेम्पलेट सी आपके सामने बना दी है कि ये आपका स्पाइन का एरिया है, ये आपका कवर है, ये आपका बैकग्राउंड बैक होगा आपकी बुक का, ठीक है जी। इस तरह से आपने इस, इस ये कैलकुलेशन बेसिकली इसने आपको कर दी है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, हमने डाउनलोड टेम्पलेट आपको नज़र आ रहा है कैलकुलेट डायमेंशन करने के बाद, वो तो आपने देख लिया। अब इसको डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी है। सिंपली आपने करना क्या है कि इस टेम्पलेट को डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है और ये टेम्पलेट आपके सामने डाउनलोड हो जाएगी। लेकिन इस जिप फॉर्मेट में डाउनलोड करेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं इसको डाउनलोड करके दिखा के आपको दिखाता हूँ कि जिप फॉर्मेट के अंदर ये तीन एक्चुअली हमें फाइल्स देगा और कौन सी फाइल को हमने सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ से इसी नाम से चलें पेपर बैग के नाम से मैं सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर और ये यहाँ से सेव हो गई है जिप फॉर्मेट के अंदर। अब मैं इसको ओपन करता हूँ। अच्छा, जब आप जिप फाइल को ओपन कर लेंगे तो आपको ये तीन फाइलें उसके अंदर दिखा रहा होगा। टेक्स्ट फाइल है, दूसरी ये पीडीएफ फाइल है। जो फाइल आपने ओपन करनी है ये वाली जो पीएनजी फाइल है दरमियान में आपको नजर आ रही है, इसके ऊपर क्लिक करें तो ये पीएनजी फाइल आपके सामने खोल देगा उस पूरी जो हमने अभी कैलकुलेट किया है अपनी बुक को। ये देख रहे हैं आप, ये आपकी पेपर बैक बुक दिखा रहा है, उसके कवर टेम्पलेट दिखा रहा है, ठीक है। ये आपके बुक का डिफरेंट साइज दिखा रहा है। ये ओवरऑल जो डायमेंशन आपको दिखा रहा है ना 15.363 टाइम्स 9.500। ये जो ओवरऑल डायमेंशन जो है ना, इस डायमेंशन को हमने याद रखिएगा कैनवा के अंदर यूज़ करना है अपनी बुक को क्रिएट करने के लिए। ये टेम्पलेट आपने देख लिया है, मैं यहाँ से इसको फ़िलहाल मैं क्लोज़ करता हूँ। अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो हमने कैनवा के अंदर आ जाना है और कैनवा के अंदर आके उसी साइज़ और डिज़ाइन के अंदर हमने अपनी जर्नल बुक को वो डिज़ाइन करना शुरू कर देना, बनाना शुरू कर देना। जो साइज़, अगर मैं इमेज को दोबारा खोलूँ अपनी, ठीक है जी, ये वाला जो साइज़ है 15.363 और 9.5, ये इंचेस के अंदर मैंने इसके अंदर इसको डिज़ाइन करना है। वापस आता हूँ अपने कैनवा में, मैं क्रिएट ए डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से सिंपली आप कस्टम साइज़ के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप पी एक्स की बजाय यहाँ से आप इंचेस को सिलेक्ट करें, ठीक है जी, पिक्सल की बजाय। तो सिंपली मैंने ये देखें रिसेंट में भी दिखा रहा है, मैंने पहले भी डिज़ाइन किया हुआ था। तो सिंपली यहाँ पर आकर आप लिखेंगे 15.363 जो कि हमारी टेम्पलेट के अंदर साइज़ लिखा हुआ है, और यहाँ से जो मैं हाइट है वो 9.5 इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, ठीक है जी। उसके बाद सिंपली आप क्रिएट न्यू डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करें। तो यहाँ से आप देख रहे हैं उसी साइज़ का इसने कैनवस आपके सामने खोल दिया, अनटाइटल्ड डिज़ाइन, उसके अंदर यहाँ पे हम नाम भी चेंज कर सकते हैं और आपको बेसिकली ये वही साइज़ यहाँ पे भी दिखा रहा है। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है कि आपने वापस उस टेम्पलेट के अंदर आना है और मैं सिंपली कंट्रोल ए करता हूँ। इस टेम्पलेट को आप ये देख रहे हैं, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया सारे को। अब मैं कंट्रोल सी करता हूँ, इसको मैंने कॉपी कर लिया है। मैं वापस आता हूँ अपने कैनवस के अंदर और यहाँ पे कंट्रोल we करता हूँ और यहाँ से इसके इसको मैं पेस्ट कर दूँगा बेसिकली, आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने क्या करना है कि इसको उठा के मैंने सिंपली इसको प्रॉपरली अलाइन कर देना है अपने इस कैनवस के ऊपर, ताकि जब हम बेसिकली इसी को हमने जिसको कहते हैं रोड मैप बना के अपना पूरी बुक जो डिज़ाइन करनी शुरू कर देनी है। मैं इसको थोड़ा सा मैक्सिमाइज़ करूँ तो आप एक चीज़ ये देखेंगे कि ये स्पाइन वाला एरिया आपका, ये आपका बुक कवर होगा, ये बैक कवर होगा आपके बुक का। अभी जब मैं बनाना शुरू करूँ तो आपको पता चलेगा। इस टेम्पलेट को इस तरह से कॉपी पेस्ट करने का इसी साइज़ के अंदर फ़ायदा ये होगा कि हम कोई चीज़ हमारी बाहर नहीं जाएगी, हमारे साइज़ से कोई चीज़ बार कोड के पीछे भी नहीं आएगी, तो हमारा कोई इमेज कट आउट नहीं होगा। इसका सबसे ज़्यादा आपको ये फ़ायदा होगा। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टेप में हमें इसके बैकग्राउंड के ऊपर एक अच्छा सा इमेज ऐड करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे हम आएंगे, बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख रहे हैं बैकग्राउंड पे क्लिक करें तो यहाँ से आप कोई भी इमेज ले सकते हैं, ठीक है ना। ये देख रहे हैं, सी ऑल करें आप, बहुत सारे इमेजेस आपको नज़र आ रहे हैं। अपनी मर्ज़ी का कोई सा खूबसूरत सा इमेज ले लें। मैंने ये रिसेंटली यूज़ किया और मैं इस इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ। एक चीज़ आप देखेंगे, जब आपने इस इमेज के ऊपर क्लिक किया तो इमेज नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पे, तो आपने सिंपली इस कैनवस के ऊपर क्लिक करना है, इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको ये जो चेकर नज़र आ रहा है ट्रांसपेरेंसी का, इसके ऊपर क्लिक करके आपने इसको रिड्यूस करना है, आपको बैकग्राउंड में अपना इमेज नज़र आना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ से अभी इसको इतना ही रखना है, आखिर में पूरी ट्रांसपेरेंसी हम कम्प्लीटली रिमूव कर देंगे। ये सिर्फ इसलिए है कि हमें नज़र आ सके कि हम अपने जो एरिया है या अपने बॉर्डर्स हैं और ये जो मार्जिन्स हैं उनको हम टच ना करें। अब हमने अपना यहाँ पे बनाना शुरू कर देना अपना कवर। ये हमारा कवर होगा, ये फ्रंट है हमारे कवर का, ये हमारा बैक साइड होगा हमारे बुक का। बड़ा खूबसूरत सामने बनाना है। हम लेफ्ट हैंड साइड पे आएंगे, स्क्रॉल द वे अप करेंगे। अब मैंने एलिमेंट के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ से आप कुछ भी सिलेक्ट करें, डॉग, कैट, एलिफेंट, स्लॉथ, आई मीन फिश, जो मर्जी। अब हमने खूबसूरत सा ऐसा कवर बुक कवर बनाना है जो कि बड़ा इंटाइसिंग लगे यूज़र को देखने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से मैंने बहुत सारे इमेजेस इस तरह से लिख के सर्च एलिमेंट करके सेलेक्ट किए हुए हैं। तो यहाँ से आप देख रहे हैं रिसेंटली यूज़, तो मैंने रिसेंटली जो से इमेजेस यूज़ किए उनके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और डिफरेंट इमेज में आपको यहाँ पे वन बाय वन ऐड करके और उनकी मुकम्मल एडजस्टमेंट करके दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले मैंने करना क्या है कि मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ जी, ये देख रहे हैं आप डॉग को मैंने लिखा था, तो डॉग का ये जो इमेज है इसको पकड़ता हूँ और यहाँ से आके इसको हम ऐड करते हैं, ठीक है। मेक श्योर करना है कि हमारे एजेस जो है वो उसको कवर ना करे, वहाँ पे वो ना लगे आके, ठीक है ना। यही मकसद है ट्रांसपेरेंसी करने का, ताकि पहले हम इसको कम्प्लीटली बना लें कवर को, उसके बाद हम इसको रिमूव कर देंगे पीछे से और सिर्फ हमारा बैकग्राउंड नज़र आएगा। नेक्स्ट जो है अगला इमेज हमने, अब मैंने वो एलिफेंट को चूज़ किया था, मैंने एलिफेंट लिखा है। अब इसके साइज़ को छोटा करें, आपने प्ले अराउंड करना है, मेक श्योर करना है कि आपके मार्जिन्स को हिट ना करें, उनको ना लगे, ठीक है। हमने करना क्या है कि मैं डॉग के ऊपर क्लिक करता हूँ, उसको थोड़ा सा राइट हैंड साइड पर ले आता हूँ और अपना जो एलिफेंट है इसको फिर वापस मूव करता हूँ इस तरफ, ठीक है जी। अब इसको थोड़ा सा मैं छोटा कर लेता हूँ। तो आपने प्ले अराउंड करना है कि एक दूसरे को एलिमेंट टच भी ना करें और आपके जो मार्जिन है और ये जो स्पाइन वाला एरिया है और ये जो मार्जिन हैं ऊपर नीचे से किसी को भी टच ना करें। Okay, that's fine. अब मैं नेक्स्ट इमेज ऐड करता हूँ। ये स्लॉथ का इमेज है, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया है, मैंने इसको ऐड किया है, ठीक है जी। इसको मैं थोड़ा सा साइज़ को छोटा करता हूँ और यहाँ ले आता हूँ। As a matter of fact size और इसका छोटा करता हूँ। इस तरह से आपने प्ले अराउंड करना है, मेक श्योर करना है कि हिट ना करे आपके मार्जिन को, ठीक है। स्लॉट ऐड हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ एरिया ये बच गया, मैं यहाँ पे मैंने सिंपली अगर मैं let me just come all the way up, ये सी थ्रू मैंने फ़िश को ऐड किया था, ये फ़िश नज़र आ रही है, इसके साइज़ को मैं छोटा करता हूँ, इसको मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, ठीक है जी। हमारा फ्रंट कवर बन रहा है, मेक श्योर कीजिएगा। और इसको अगेन मैं साइज़ को छोटा करता हूँ ताकि हमारा कैनवस में ये फिट हो जाए। थोड़ा सा और छोटा करना पड़ेगा, हमारे मार्जिन को हिट कर रहा है, टच कर रहा है, तो लेट्स डू दिस वे, ठीक है जी। ये वाला एरिया हमारा फ्रंट जो है कवर बुक का वो बन गया। अब ये जो बैक ऑफ द कवर का जो बुक है उसके लिए मैं यहाँ से मैंने जिराफ के ऊपर क्लिक करता हूँ और जिराफ को थोड़ा सा एक चीज़ मैं आपको और सिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे समझाना चाहता हूँ as a matter of fact. ये आप देखिए कि ये बार कोड का जो एरिया आपको नज़र आ रहा है ना, यहाँ पर आपने नहीं लेके आना। अगर आप लेकर आएंगे तो वो बैक पे आपके नज़र नहीं आएगा, बैक पे चला जाएगा वो इमेज। तो मेक श्योर कि ये, ये जो आपको बार कोड का एरिया है इसको आपने इसी तरह से रखना है, यहाँ पे कोई चीज़ टच ना करे इसके बैक पे। अब यहाँ पे हम इसको ये क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये हम कैट को ले आते हैं जी, ले जी, इसको थोड़ा सा इसके साइज़ को इस तरह से रिड्यूस करते हैं, दैट्स फाइन, ओके। हमारे ये, ये वाला मार्जिन है इसको भी टच ना करें, दैट्स फाइन। और उसके बाद जो है मैं ऐड करता हूँ जी, यहाँ पे मंकी को उठा लेता हूँ और ये वाला एरिया खासा मार्जिन है हमारे पास, तो मैं इसको यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। इसके साइज़ को छोटा करता हूँ, यहाँ से ऊपर ले आता हूँ, ओके दैट्स परफेक्टली फाइन। उसके बाद मैं नीचे आता हूँ और यहाँ पे टाइगर के ऊपर क्लिक करता हूँ और ये टाइगर को मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। मेरे पास खासा स्पेस है तो I think this is going to work fine.
ठीक है जी, ये लें जी, इसको आपने प्ले अराउंड करना है, अगेन मेक श्योर करना है कि आपका जो है वो कहीं जो है ना लगे ना जाके आपके साइड्स पे टच ना करें आपके एलिमेंट। ओके, ये फ्रंट साइड है। अभी जब मैं इसको प्रिंट करूँगा तो आप देखेंगे इसको ना लुक ब्यूटीफुल, ठीक है। और इसको प्रिंट कैसे करना है, इसको हमने पीएनजी में प्रिंट नहीं करना, वो भी आपको मैं अभी दिखाता हूँ इसको प्रिंट कैसे करना है। अच्छा, उसके बाद हमने करना क्या है कि ये जो स्पाइन वाला एरिया है इसको कवर करना है। अच्छा, ये मंकी को मैं थोड़ा सा इसके साइज़ को छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा इधर ले आता हूँ यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे स्पेस बने मेरे स्पाइन के अंदर। यहाँ से मैं क्या इसको एलिफेंट को भी थोड़ा सा छोटा करता हूँ, ठीक है। अभी आप देखेंगे इन सारी चीज़ों का क्या मकसद है। उसके बाद हमने करना क्या है कि मैं ऑल द वे आप आता हूँ, आप शेप्स कोई भी ले सकते हैं। आप यहाँ पे लेट से मैं वापस आता हूँ यहाँ से, यहाँ पे आप शेप कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। आप शेप लिखें, मैंने ये लाइन्स और शेप्स हैं, मैंने ये वाली शेप उठा ली है रेक्टेंगल टाइप, इसको उठा के मैंने क्लिक किया है इसके ऊपर और मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ ऐसे। उसके बाद आप देखेंगे इसके साइज़ को मैं छोटा करूँगा ताकि हमारे एलिमेंट को ये टच ना करे, जस्ट लाइक दैट, ये जी, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा एलिफेंट वाला जो ये एग्जैक्टली लाइक दैट ऐसे करना ताकि टच ना करे हमारे किसी भी साइड जो है हमारे ऑब्जेक्ट को, ठीक है। और वो सही लगे जब वो प्रिंट हो तो कोई इमेज जो है कट आउट ना हो। ये थोड़ा सा हाथी का एक एरिया लग रहा है, इसको मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ, इसको मैं ऊपर नीचे करके ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। ओके जी, दैट्स फाइन। तो यहाँ से ये थोड़ा सा हमारा जिराफ टच हो रहा है, इसको आपने याद रखिएगा, आपने प्ले राउंड करना है इस तरह से, ठीक है। प्ले राउंड करना है ताकि आप टच ना करें, आपकी बुक का ये स्पाइन बन गया, इसको आपने ऐसे बना लेना, ठीक है, कोई चीज़ टच ना कर रही हो। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप हमने करना क्या है कि हमने एक टेक्स्ट बॉक्स ऐड करना है। मैं यहाँ से शेप पे वापस आता हूँ, मैं इन दोनों में से कोई भी शेप ऐड कर लेता हूँ। लेट्स से मैं इसी शेप को ऐड कर लेता हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पर आकर इस शेप का कलर चेंज कर देता हूँ, इसको मैं वाइट में कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा बड़ा करता हूँ और यहाँ से इसको मैं छोटा करता हूँ जस्ट लाइक दैट, और इसको मैं उठा के let me just bring it right here, ठीक है, यहाँ पे रखता हूँ और, और थोड़ा सा इसको छोटा करता हूँ। अब आप देखेंगे कि what exactly I am going to do. तो मोस्टली लोग करते हैं कि यहाँ कि यहाँ पे बेसिकली बता रहे होते हैं कि what is that book is all about. तो हम टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद मैं ऐड ए हेडलाइन इसको उठा लेता हूँ। हेडलाइन जो है बहुत बड़ी है, दोबारा टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करें और इसके साइज़ को आप 22 कर दें, एंटर प्रेस करें और इसको सिंपली यहाँ पे क्लिक करें, उठा के यहाँ पे ले आएँ, ठीक है। और यहाँ पे मुझे सिंपली लिखना है इसको नोटबुक, जर्नल नोटबुक, ठीक है जी। जर्नल नोटबुक लिखने के बाद मैं वापस आता हूँ एलिमेंट वाले एरिया में। यहाँ पे आप सिंपली लाइन लिख सकते हैं, अगर आप लाइन लिखें तो यहाँ से आपको लाइन दिखा देगा, तो यू कैन को उठा के आप सिंपली यहाँ पे ऐड कर दें अपने इस बॉक्स के अंदर, ठीक है। और उसके बाद इसके साइज़ को आप छोटा कर लें जस्ट लाइक दैट, ठीक है। और इसको आप अपने माउस की कर्सर से जो है मिडल में ला सकते हैं, दैट्स परफेक्टली फाइन। और इस लाइन के ऊपर आप दोबारा क्लिक करें और इसको कंट्रोल सी करें और कंट्रोल वी करें। अब ये हमने अपनी डबल लाइन जो है ऐड कर ली है, which is going to look good. मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इसको लेफ्ट हैंड साइड से ऐसे स्क्रॉल करता हूँ ताकि this gonna looks good. अब हमने करना क्या है कि टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है यहाँ पे और इसको कंट्रोल सी करना है, कंट्रोल वी करना है, कॉपी करके इसको मैंने यहाँ पे नीचे ले आना है और यहाँ पर आके मैंने सिंपली ऐड क्या करना है, जो साइज़ था अगर वो मैं इमेज खोलूँ अपना, अभी हमारा इनर साइज़ ये होगा हमारी बुक का, तो हमने यहाँ पे साइज़ लिखना है seven point five times nine point two five inches, ठीक है। इसको डबल क्लिक करें और यहाँ पे लिखें जी सेवन पॉइंट फाइव और यहाँ पे मैंने लिख देने हैं फिफ्टी पेजेस, जो बुक हमारी जो है फिफ्टी पेजेस की है, दैट्स फाइन। जब आप देख लें तो I think this looks very very good, perfectly fine. अब हमने एट द एंड क्या करना है, इसके ऊपर आप क्लिक करें, जब आपने सारा मेक श्योर कर लिया कि एवरीथिंग लुक्स फाइन, उसके बाद आपने अपने कैनवस के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपने ट्रांसपेरेंसी के ऊपर क्लिक करना है। और इसको अगर आप एक चीज़ नोट करें, ये लें, मैंने पूरी ट्रांसपेरेंसी ज़ीरो कर दी। अब वो जो सी थ्रू एरिया नज़र आ रहा था, मैं आपको करके दिखाता हूँ बैकग्राउंड में सी थ्रू एरिया जो हमारे जो इमेज है, ये आप अगर मैं दोबारा इस पर क्लिक करूँ, ये जो हमारी टेम्पलेट है ये नज़र आ रही थी। टेम्पलेट हमने इसलिए इसकी ट्रांसपेरेंसी अभी रिमूव नहीं की थी टोटली, ताकि हम पीछे से देख सकते हैं हमारा इमेज, हमारा ये साइजेस, हमारी कैनवस, हर चीज़ जो है, हमारे ऑब्जेक्ट जो है बिल्कुल परफेक्टली अलाइन हो प्रिंट के लिए, लोगों के लिए, ठीक है। उसके बाद हमने करना क्या है कि इसके ऊपर अगेन जब आपने इसको सेलेक्ट कर लिया है सारे को, let me just click right here, उसके बाद आपने इसको टोटली इसकी ट्रांसपेरेंसी को ज़ीरो कर देना। अभी आप ये देखें कि आपका जो इमेज है, आपका cover image looks brilliantly beautiful. अभी थोड़ा सा ये टच हो रहा है, अभी देखिए कट आउट हो जाता है प्रिंटिंग में, तो इसको आप छोटा बड़ा कर सकते हैं अपनी बिसात के मुताबिक। आपको माशाल्लाह मेरी कैनवा के आप ट्यूटोरियल देख रहे हैं, मैंने पूरी कैनवा की सीरीज़ भी बनाई हुई है अपने चैनल के ऊपर। Once we done all that और हम हैप्पी हैं अपने इस कवर के साथ, ये हमारा फ्रंट कवर है, ये हमारा बैक कवर होगा बुक का। तो आपने सिंपली करना क्या है कि यहाँ पर आकर आप इसका कोई नाम दे लें। मैं इसको कह देता हूँ कि माई किंडल बुक कवर। वैसे मैंने इसका नाम माई किंडल बुक कवर लिख दिया, आप इसका कोई भी नाम लिख सकते हैं, डजेंट रियली मैटर। मैंने अपने आप को याद रखने के लिए, ताकि एट द एंड जब मैं इसको अपलोड करूँगा तो मुझे इसका नाम याद रहे। जो फाइनल चीज़ है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपने यहाँ पे इसको प्रिंट कैसे करना है, शेयर के ऊपर क्लिक करना है, इसको सॉरी डाउनलोड कैसे करना है, तो डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। P N G as a P N G हमें नहीं करना है, तो मेक श्योर के P D F as a P D F print आपने इसको डाउनलोड करना है, याद रखिएगा, ताकि जब लोग इसको प्रिंट करें, या हम लोगों को पेपर बैक बुक दे रहे हैं, वो इसको प्रिंट करेंगे और इसको यूज़ करेंगे इस तरह से। सिंपली आपने करना क्या है कि डाउनलोड के ऊपर क्लिक करें, मुझे वो नाम पूछ रहा है, ठीक है जी मुझे नाम रखना है, मैं इसको फ़िलहाल डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ, सेव के ऊपर क्लिक करता हूँ। अभी देखें यहाँ से ये डाउनलोड हो गया। अब हम इसको ओपन करके देखते हैं कि कैसा लग रहा है। ये लीजिए आपके बुक का कवर जो है वो डिज़ाइन हो गया और मैं समझता हूँ कि दैट लुक्स वंडरफुली ब्यूटीफुल। ये थोड़ा सा कटआउट कर रहा है यहाँ से, बट वो आप अपने उसका फिर एडजस्ट कर लीजिएगा जब आप अपनी बुक बनाएंगे। तो ये आपका कवर नज़र आ गया, ठीक है जी। और इसका हमने नाम रख दिया my Kindle my Kindle book cover, तो दैट लुक्स परफेक्टली फाइन जी, ठीक है जी। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से अगर यहाँ से करके देखूँ ऐसे थोड़ा सा जूम इन जूम आउट करके देखें तो इट लुक्स वंडरफुली ब्यूटीफुल। ये आपका स्पाइन है, ये आपका फ्रंट कवर है, ये आपका बैक कवर है। It is very enticing, background के साथ ही बड़ा ज़बरदस्त मैच हो रहा। जब हमारी बुक पब्लिश होगी it's gonna look very beautiful, very enticing, और लोग डेफिनेटली इसको डाउनलोड करेंगे और ख़रीदेंगे and we are going to make money. अच्छा जी, ये ले हमारा कवर बन गया। अब नेक्स्ट स्टेप वेरी इंपॉर्टेंट है। अब हमने अपनी बुक का जो है वो इनर डिज़ाइन करना है, मतलब इनसाइड एरिया जिसके ऊपर मैं पूरा अपना जर्नल कैसे बनाते हैं ये लो कंटेंट बुक्स के लिए, तो ताकि लोग इसको प्रिंट कर सकें। ओके, हमारा ये कवर तैयार हो गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हमने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप पे जाने से पहले मैं इसका जो है इस लिंक को आप देख लें, लिंक थोड़ा सा ऑब्नॉक्शियस है, बड़ा लंबा सा लिंक है, लेकिन इसका मैं लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अपना इनर एरिया बनाना अपने बुक का, उसमें सेट ट्रिम और ब्लीड और मार्जिन्स क्या होते हैं और इनको कैसे सेटअप करना है अपने बुक के लिए। तो जब आप इस लिंक पे आएंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इस लिंक पर आके आप अपने रेफरेंस के लिए भी इसको देख सकते हैं। जब आप ऑल द वे डाउन आएंगे, दो चीज़ें आपको समझानी है। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ये ब्लीड, ब्लीड बेसिकली ये प्रिंटिंग टर्म है, ब्लीड और नॉन ब्लीड, कि जो आपको नो ब्लीड, ब्लीड या नो ब्लीड जब आप करेंगे इसके अंदर, आप फ़र्ज़ करें ये नो ब्लीड वाला एरिया जब हम बनाएंगे, अपने कंटेंट्स को सेट करेंगे कैनवा के अंदर अपनी बुक के लिए, तो जो नो ब्लीड एरिया है, अगर हम नो ब्लीड को चूज़ करेंगे बनाने के लिए, उसमें ऐसे आपकी तस्वीर नज़र आती है, ऐसे आपका टेक्स्ट नज़र आ रहा होता है। लेकिन जो ब्लीड एरिया है उसके अंदर टेक्स्ट तो आपका ऐसे ही नज़र आता है, लेकिन आप ये देख रहे हैं इमेज जो है वो कॉर्नर तक सेट हो जाता है और बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहता है यूज़र के लिए। ये दोनों काम करते हैं, लेकिन सिर्फ एरिया जो भी हम सेलेक्ट करेंगे, अगर हमने ब्लीड में काम करना है या नो ब्लीड में इनर के एरिया के लिए, तो उसके मुताबिक हमको सेटिंग करनी पड़ेगी। एक तो ये चीज़ है। अच्छा, अब हम नीचे आते हैं, उसके बाद हमने करना क्या है, ये आप देख रहे हैं example of page size with and without bleeds. उसमें अगर आपको याद हो, हमने, चलो मैंने ये सोचा है कि ये ब्लीड वाला ऑप्शन है, ये नो ब्लीड वाली है। मैं कहता हूँ चले ब्लीड वाला जो स्ट्रक्चर है मैं उसको ही फॉलो करूँगा। तो मैं अगर मैं नीचे आऊँ तो यहाँ से हमें वो एग्जाम्पल दिखा रहा है उन साइजेस की। ये है विद ब्लीड, विदाउट ब्लीड, ठीक है, और ये है विद ब्लीड। हमने इसके अंदर बनाना है, तो ये हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो इनर वाला एरिया है, जो इनर का एरिया बुक का, उसका साइज़ कैसा होना चाहिए। तो अगर मैं अपना वही वाली टेम्पलेट ओपन करूँ तो आप ये देख रहे हैं, ये 7.5 और 9.25 बुक का जो एरिया है, ये हमारा इनर एरिया है जिसके अंदर हमने अपनी बुक को क्राफ्ट करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, ये वही टेम्पलेट मैंने खोली थी, मैं वापस आता हूँ 7.5 एंड 9.25, इसको ज़हन में रखिएगा। वापस आता हूँ, यहाँ से आप देख रहे हैं ये हमें ब्लीड के अंदर ये दिखा रहा है 7.5 और 9.25 का एरिया, लेकिन क्योंकि हम ब्लीड, हम नो ब्लीड में नहीं बना रहे, हम ब्लीड में बना रहे हैं, तो इसके सामने एग्जैक्टली ये जो एरिया है ना 7.625 और 9.5, अब हमने इसके अंदर डिज़ाइन करना अपना इनर सर्कल। इस चीज़ को आप ज़हन में रखिए। अभी हम डन नहीं हुए इस एरिया से, मैं इसके ऊपर वापस आऊँगा, लेकिन पहले मैं आपको दिखा दूँ ये 7.625 और 9.5 के एरिया को हमने कैसे तैयार करना है अपनी बुक के लिए। वापस आता हूँ, ये तो हमने कवर बन गया था। उसके बाद आप सिंपली होम पेज के ऊपर वापस आएँ, यहाँ से आकर अगेन आप क्रिएट डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करें, तो यहाँ पर आकर सिंपली आप कस्टमाइज़ जो है कस्टम साइज़ उसके ऊपर क्लिक करें, तो यहाँ से वो डिफरेंट आपको, क्योंकि मैं पहले बना चुका हूँ, ये रिसेंट वाला आप देख रहे हैं 7.625 या 9.5। अगर मैं यहाँ से वापस आऊँ अपने इमेज के अंदर तो 7.5 और 9.25 यहाँ पे हमें दिखा रहा है, लेकिन वो नो ब्लीड के अंदर अगर मैं वापस आऊँ उसी पेज के ऊपर तो आपको समझाने के लिए वो कह रहा है कि 7.5 और 925 का नो ब्लीड है, लेकिन क्योंकि आप ब्लीड में बना रहे हैं तो 7.625 और 9.5 आप एरिया सेलेक्ट करेंगे। तो हम वापस आते हैं अपने कैनवा के अंदर और इसी एरिया को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए मैंने बनाया था, आप यहाँ पर लिखेंगे सेवन पॉइंट सिक्स टू फाइव और नाइन पॉइंट फाइव लिख के क्रिएट न्यू डिज़ाइन के ऊपर क्लिक कर देंगे। चलो मैं नया बना लेता हूँ या मैं रिसेंट के ऊपर ही क्लिक कर देता हूँ तो वो डिज़ाइन ही उसका कैनवस मेरे सामने। ये तो कैनवस आ गया, इसके अंदर हमने अपनी इनर बुक का जो है इनर हमने बनाना। अब नेक्स्ट पार्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसके लिए हम वापस आते हैं उसी लिंक के ऊपर। अगर आप नीचे आएँ, मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पे, यहाँ ऑल द वे डाउन ये आपको नज़र आ रहे हैं मार्जिन। मार्जिन इसलिए ज़रूरी है कि हम पेपर बैक बुक बना रहे हैं, जब लोग उसको प्रिंट करेंगे तो हमारी किताब का कोई हिस्सा उनको कटा हुआ नज़र ना आए, तो यहाँ पे मार्जिन को सेट करना बड़ा ज़रूरी है। तो यहाँ से अगर आप देखें पेज काउंट, हमारी जो बुक की जो साइज़ है ना वो एक से लेके 150 तक के जो पेजेस हैं, बल्कि 24 टू 150 जो पेजेस हैं उनके लिए ये मार्जिन हो गया। आप देख रहे हैं इनसाइड गटर मार्जिन 0.375, और हम क्योंकि विद Bleed में हम बना रहे हैं, विदाउट नो Bleed में हम नहीं बना रहे, तो ये 0.375 आपका आउटसाइड मार्जिन होगा और इनसाइड मार्जिन भी यही होगा 0.375, ठीक है। उसको सेटअप करने के लिए हम यहाँ पे अपने इसी पे कैनवस पे वापस आ जाते हैं जिसको हमने अभी बनाया है इस साइज़ के अंदर। मैं वापस आता हूँ दोबारा आप लोगों को समझाने के लिए ताकि कोई चीज़ रह ना जाए। मैं वापस आता हूँ ऑल द वे अप। ये जो था साइज़, ठीक है ना, इसके सामने सेवन पर ये हमने इसको लिया है सेवन पॉइंट सिक्स टू फाइव और नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। वापस आता हूँ, ये हमने इसके अंदर ये कैनवस अपना बना लिया। अब 0.375 का हमने रूलर डिज़ाइन करना है यहाँ पे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि आपको ये देख रहे हैं, ये नज़र आ रहे हैं, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ फाइल के ऊपर और व्यू डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करता हूँ, मैं इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ। आपको ऐसे नज़र आ रहा होगा, आपको रूलर नज़र नहीं आ रही होगी। मैंने मार्जिन सेट करना है लेफ्ट, राइट, टॉप और डाउन का हमने मार्जिन कैसे सेट करना है। आपने सिंपली फाइल के ऊपर जाना है और आपने व्यू सेटिंग में ऊपर आके शो रूलर्स एंड गाइड्स के ऊपर क्लिक करना है। ये आप देख रहे हैं ये रूलर्स आपको नज़र आ रहे हैं। तो बेसिकली वो हमें क्या कह रहा है, 0.375। वापस आता हूँ, ये है जनाब, सॉरी ऑल द वे डाउन अगर मैं आऊँ मार्जिन्स के ऊपर, ये मार्जिन्स के ऊपर, तो हमें जो एरिया चाहिए वो चाहिए 0.375 इनर मार्जिन के लिए और आउटसाइड मार्जिन के लिए 0.375, दोनों में इक्वली मार्जिन चाहिए। तो हम यहाँ से वापस आते हैं तो हम करेंगे क्या कि यहाँ से इसको पकड़ेंगे ऐसे और इस तरह से आप इसको 0.365, थोड़ा सा अगर आप ज़्यादा भी मार्जिन रख लेंगे अप्रॉक्सीमेटली तो वो बेहतर होता है फिजिबिलिटी के लिए। 0.365 वो दिखा रहा है, थोड़ा सा और मैं इसको चलें थ्री ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन फाइव दिखा रहा है, तो अप्रॉक्सीमेटली इतना, दैट्स फाइन। इसको हम यहाँ पे छोड़ देते हैं इसको मार्जिन को अपनी। अच्छा, मैं करता क्या हूँ कि बड़ा मुश्किल है कि मैं ऊपर से नीचे से राइट और यहाँ से बॉटम से इन सारे मार्जिन को इसी तरह से सेट कर सकूँ। तो मैं करता क्या हूँ सिंपली कि मैं लेफ्ट हैंड साइड पे एलिमेंट पे आता हूँ और यहाँ से मैं एक स्क्वायर उठा लेता हूँ यहाँ से, ठीक है जी, कोई सा भी ये वाला। चले मैंने स्क्वायर उठा लिया और मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, स्क्वायर का कलर मैं चेंज कर देता हूँ और इसको ऊपर से उठा के, ये ईजी तरीका है इसको करने का। इसको मैं यहाँ थोड़ा सा ठहरे, मैं इसको मैक्सिमाइज़ करूँ ताकि आपको नज़र आ सके। ये इस तरह मैं इसको उठाता हूँ और इसको उठा के मैं अपने इस एरिया में यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है जी। Let me just put down here और इसको मैं ऐसे स्क्वीज़ कर देता हूँ ताकि मुझे पता चले कि ये एग्जैक्ट मार्जिन है, ठीक है जी, गुड हो गया मेरा ये वाला। अब मैं जो ऊपर वाला मार्जिन है उसको उठाता हूँ यहाँ से, उसको भी ये रूलर को उठाता हूँ और 0.375, 368 दिखा रहा है, थोड़ा सा ये ये दिखा रहा है। अब मैं करता क्या हूँ कि मैं इसको उठाता हूँ यहाँ से अपनी शेप को और इसको उठा के यहाँ पे ऊपर लेके जाता हूँ और इसको सेट करता हूँ यहाँ पे। ठीक है जी, दैट्स फाइन, ये भी सेट हो गया यहाँ पे। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से अगर मैं ऊपर कर दूँ तो आप ये देखें कि शेप मेरी जो है, जस्ट अ सेकेंड, ये लीजिए। ठीक है, अब मैंने करना क्या है कि इसी रूलर को मैंने यहाँ से ऐसे उठाना है और मैंने यहाँ से इसको यहाँ पे ले आना है। ठीक है, क्योंकि यहाँ से आप मार्जिन आपका इसलिए पता नहीं चलता है क्योंकि यहाँ से आपको मार्जिन ज़्यादा दिखा रहा है, क्योंकि रूलर को आपने यहाँ से उठाया है। तो उसका फिर अगेन वही हाल है। अब मैं यहाँ से इसको उठाऊंगा, मैंने क्योंकि शेप अपनी बनाई हुई है, इसको सिंपली उठा के मैं इसको यहाँ पे आकर रखूँगा, यहाँ से मार्जिन की सेटिंग में देख लूँगा। ठीक है, ये थोड़ा सा इसके साथ लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा यूँ करके ये थोड़ा सा इसको पीछे करूँगा मार्जिन को, ये लें जी। ठीक है जी, ये भी सेट हो गया। अब रह गया बॉटम वाला, तो बॉटम के लिए मैं ऑल द वे डाउन आता हूँ, यहाँ से ऊपर से मैं रूलर को उठाता हूँ, यहाँ से इसको ऐसे लेकर आता हूँ, यहाँ तक छोड़ता हूँ आके, और लेफ्ट हैंड साइड पे भी जो मुझे नज़र आ रहा है कि वो मुझे क्या मार्जिन दिखा रहा है, लेकिन वो मार्जिन इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि जब आप ऊपर से या लेफ्ट से उठाते हैं तो ज़्यादा मार्जिन दिखा रहा है। तो जब आप ये स्क्वायर बना लेते हैं, इससे आपको एग्जैक्टली पता चल जाता है कि आपका मार्जिन जो है वो करेक्ट है या नहीं। थोड़ा सा ज़्यादा भी हो तो कोई इशू नहीं है। यहाँ पर ला के इसको रखें, ये लें जी। जब आपके, मैं इसको थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन करूँ और आप ये देखें, अब मुझे पता चल गया कि मेरे मार्जिन परफेक्ट हैं। अब सिंपली जब आपने मार्जिन अपने बना लिए तो यहाँ पर आकर आप स्क्वायर को आप डिलीट कर दें, उसके ऊपर क्लिक करके ये लीजिए, आपके मार्जिन भी बन गए, रूलर्स भी बन गए, ये आपके प्रिंटिंग में नज़र नहीं आते हैं। ठीक है, once you done all that, अब इस एरिया के अंदर हम अपने कंटेंट्स ऐड करना है ताकि वो कट आउट ना हो और बाहर ना जाए उस एरिया से, ताकि जब लोग इन पेपर बैक बुक्स को प्रिंट करेंगे तो ईजिली मार्जिन के अंदर हमारी चीज़ जो है वो बनेगी। इसी तरह से जैसे मैंने आपको कवर बनाना दिखाया, और इस तरह से आपने ये मार्जिन सेट कर लेना है, रूलर और मार्जिन, और इसी चीज़ को let me go back here, इसको आपने फॉलो करना है। इस पेज का जो है लिंक जो है अमेज़ॉन का मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, जो कैलकुलेटर का जो लिंक था पेज का वो भी मैं आपको इस लिंक के अंदर दे दूंगा ताकि वो टेम्पलेट भी आप डाउनलोड कर सकें। ठीक है जी, दोनों आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। अब हमने अपनी बुक बनानी शुरू करनी है, इनर सर्कल, ये हमारा इनर सर्कल है, परफेक्ट मार्जिन है। अब इस एरिया के अंदर हमने बनाना है जो भी बनाना है। ठीक है जी। अच्छा ये हमारे रूलर्स और मार्जिन सब सेट हो गए। अब हमने क्या करना है, सिंपली आपने लाइन के ऊपर क्लिक करना है और लाइन को आपने यहाँ पे एक्सपेंड कर लेना। लाइन हमने ऐड करनी है दोनों तरफ से, ऐसे इसको एक्सपेंड कर लेना। दूसरे हमने यहाँ पे क्लिक करना है, इसका वेट जो है बहुत ज़्यादा है, इसका वेट को हम इंस्टेड ऑफ फोर हम वन करेंगे ताकि जो लाइंस होती हैं जर्नल के अंदर वो ग्रेश लुक देती हैं, बिल्कुल ब्लैक लुक नहीं देती है। अब हमने करना कि इसके ऊपर क्लिक करना है, इसको तकरीबन हमने पच्चीस दफ़ा जो है डुप्लीकेट कर लेना है। तो हमने सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, कंट्रोल सी करना है और कंट्रोल वी करके ये देखें आप दो तीन, ठीक है जी, बीस से पच्चीस लाइनें मैंने बना ली हैं। उसके बाद मैंने सिंपली इनको किया क्या है, मैंने इनको यूँ सिलेक्ट किया है और उसके बाद पोजीशन के ऊपर आपने क्लिक करना है और आपने टाइडी अप कर देना है। मैं वापस आता हूँ, देखिए टाइडी अप हो गई, लाइंस ऐसे हो गई हैं। इसको ऑल द वे अप हम लेकर आए। अब यहाँ पर आप उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा आपने स्पेस ज़्यादा रखना है और हम इनको स्क्रॉल डाउन कर लेंगे ऐसे, ताकि हमारे पेज के ऊपर वो पूरी बिल्कुल अब आ जाए लाइंस, जस्ट लाइक दैट।
ओके जी, ये देख लें अब आप, ये हमारा जर्नल बनता जा रहा है, ठीक है जी। तो ये मार्जिन हमारे ये खासा अच्छा स्पेस है ऊपर से, और थोड़ा सा हम इसको अब मज़ीद इसको मैं as a matter of fact tidy up करके थोड़ा सा और इनको स्क्रॉल डाउन करता हूँ ताकि ऊपर से जो है, अब आप ये देखें ऊपर से बड़ा खासा स्पेस है और ये बड़ा इवन स्पेस है नीचे से, ये हमारा रूलर मार्जिन नज़र आ रहा है। दैट्स फाइन जी। जब आपने ये कर लिया उसके बाद हम एक और काम कर सकते हैं कि यहाँ से आप एलिमेंट्स के ऊपर क्लिक करें और आप कोई भी element, black and white element भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं एनिमल्स के। तो मैंने कुछ ऑलरेडी सेलेक्ट किए हैं। अगर मैं सी ऑल के ऊपर क्लिक करूँ तो ये मुझे जुराफ बड़ा अच्छा लग रहा है। इसको उठाएं अपने पेज को मोर इंटाइसिंग और ख़ूबसूरत बनाने के लिए इसको उठाएं और यहाँ पर आके जैसे जब आप ये एलिमेंट्स रखते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि ये कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है जो आपने रूलर्स और मार्जिन सेट किए हैं, ताकि प्रिंटिंग में अब आप कट आउट नहीं होंगे जब लोग इनको प्रिंट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आके इसको रख लिया, मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ और सेंड टू बैक। अभी बिल्कुल ऐसे लगेगा कि बिल्कुल इनके बैकग्राउंड में है ये जो मैंने लाइन सेट की है। अब यहाँ पे मैं कोई और जो है लेट से मैं चलें मंकी उठा लेता हूँ, इसको उठा के मैं इसको सिंपली इसको छोटा करता हूँ तो जब लोग कलर में प्रिंटिंग करेंगे तो बड़ा खूबसूरत ये इनको इस तरह से कलर में भी ये मिलेगा। अगर मैं चाहूँ तो ब्लैक एंड वाइट भी मैं रख सकता हूँ, यहाँ पे कोई और भी ऑब्जेक्ट में ब्लैक एंड वाइट इस तरह से उठा के रख सकता हूँ। लेकिन चलें इस मिसाल के लिए मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ। ये देखें यहाँ पे बिल्कुल इसके साथ ही सेट किया है मैंने, थोड़ा सा इसको ऐसे कर देता ताकि ऐसे फ़ायदा होता है रूलर मार्जिन जब होगा। ओके जी, once we done all that, अब हमने करना क्या है कि इसको हमने ये पचास पेजेस के अंदर कन्वर्ट करना है। याद हमारी जो बुक है, हमारा जो जर्नल है वो पचास पेजेस का है। तो आपने करना क्या है कि यहाँ बॉटम में आपको नज़र आ रहा है ग्रिड व्यू, इसके ऊपर आप क्लिक करें और आपने करना क्या है कि इसको सिंपली कंट्रोल सी करना है और कंट्रोल वी करना है। दस दफ़ा हम इसको पहले बना लेते हैं, दस पेजेस इसके, मैं दस दफ़ा कंट्रोल वी करता हूँ, सिक्स सेवन एट नाइन टेन, ठीक है जी। ये आपको दिखा रहा पेजेस थ्री फोर फाइव। अगर मैं ऑल द स्क्रॉल डाउन करूँ तो दस पेजेस बन गए। अब मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल ए करता हूँ इन सबको और कंट्रोल सी करता हूँ और अब मैं कंट्रोल वी करूँगा तो ये दस दफ़ा और पेस्ट हो गए। कंट्रोल फिर वी करूँगा, दस दफ़ा और पेस्ट हो गए। अब फिर कंट्रोल वी करूँगा, दस दफ़ा और पेस्ट हो गए। अब फिर मैं कंट्रोल वी करूँगा, अब ये आप ये देखें कि फिफ्टी पेजेस, पेजेस, पेजेस और फिफ्टी, तो अभी हमारे पचास पेजेस ये बन गए। ये आप देख रहे हैं। तो we gonna go all the way down, we are going to make sure कि हमारे पचास पेजेस हैं, ठीक है जी। Everything looks fine and wonderful, perfectly. ये देखें जी हमारे पचास पेजेस कंप्लीट हो गए क्योंकि हमने बुक पचास पेज की रखी थी। आप जितने भी पेजेस की रखेंगे इस तरह से आप इसको बनाएंगे, ठीक है। Once we are happy with all that, everything looks fine, तो हमने करना क्या है कि इसका मैं यहाँ पे नाम कोई दे लेता हूँ। मैं कहता हूँ कि जी my journal notebook, enter press करता हूँ। उसके बाद मैं शेयर के ऊपर क्लिक करता हूँ और मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से अगेन पीएनजी सेलेक्ट नहीं करनी है, हमें पीडीएफ प्रिंट सेलेक्ट करना है। और देखिए आपको दिखा रहा ऑल पेजेस फिफ्टी, परफेक्ट। तो आप इसको डाउनलोड के ऊपर क्लिक करें। ओके जी, मैं इसको सेव कर लेता हूँ अपने डेस्कटॉप के ऊपर।
ओके जी, अब मैं इसको ओपन करता हूँ और देखता हूँ कि हाउ डज इट लुक। हमारी जो किताब है, ओके, ये दिखा रहे हैं ऑल फिफ्टी पेजेस दिखा रहा है। मैं इसको थोड़ा सा जो है ना मिनिमाइज़ करता हूँ ताकि आपको ये इस तरह से नज़र आ सके, ठीक है। देखिए जी, हमारे जर्नल हमारा तैयार हो गया, हर पेज के ऊपर लुक्स ब्यूटीफुल, ठीक है। मार्जिन्स के अंदर हैं ये, बिल्कुल प्रिंट आउट के अंदर ये कटेंगे नहीं, और ये जर्नल्स के अंदर वो इसको प्रिंट आउट करके they can write anything they want, ठीक है जी। ये फिफ्टी पेजेस हमारे कंप्लीट हो गए, तो we are good to go now. It is time to publish our book. अगर आपने किंडल पब्लिशिंग पे अभी तक साइन अप नहीं किया हो तो मैंने कंप्लीट प्लेलिस्ट बना रखी है। मैं थोड़ा सा वापस आता हूँ अपने चैनल के ऊपर। अगर मेरे चैनल के ऊपर आप आएँ तो प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करें तो ये आप देख रहे हैं Amazon Kindle पब्लिशिंग। इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे या व्यू फुल प्लेलिस्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे मैंने सारी वीडियो स्टेप बाय स्टेप आपको बनाकर दिखाई हुई हैं। ये जो वीडियो है ना, खासतौर पे how to make money with ChatGPT easy book selling business opportunity, इसके अंदर मैंने केडी के ऊपर साइन अप करने का, किंडल पब्लिशिंग के ऊपर ये साइन अप करने का पूरा प्रोसेस आपको दिखाया हुआ। और फिर आपने इस वीडियो के अंदर अपना पेनियर का अकाउंट कैसे कनेक्ट करना और अमेजोन से पैसे आपने कैसे लेने, इसको भी आप देखिएगा। इन दो वीडियोस को भी आप देखा, आपके इल्म में बहुत इजाफा करेंगी। और इस Journal Book के अलावा आप छोटी छोटी किताबें बनाकर भी अमेज़न के ऊपर सेल कर कर बड़े अच्छे पैसे बना सकते हैं। तो ये आप प्लेलिस्ट ज़रूर देख लीजिए। और केडीपी के ऊपर इस वीडियो को देख के मैंने पूरा प्रोसेस दिखाया हुआ, साइन अप कर लें मेरी प्लेलिस्ट में जाके, ठीक है जी। जब आप Amazon Kindle पब्लिशिंग के ऊपर साइन अप कर लेंगे, मेरी उस वीडियो को देख लें जाके, उसके बाद सिंपली आप जब लॉगिन करेंगे तो इस पेज के ऊपर आएंगे। यहाँ पे आपको दिखा रहा है क्रिएट मैनेज एंड पब्लिश, तो आपने सिंपली क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे हमने क्योंकि पेपर बैक है बुक जो है, क्रिएट पेपर बैक, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। लैंग्वेज हमें इंग्लिश दिखा रहा है, तो और भी दूसरी लैंग्वेजेस भी हैं, लेकिन हम इसको इंग्लिश ही सिलेक्ट करेंगे। बुक टाइटल यहाँ पे हम अपनी लिखेंगे अपनी बुक का सिंपल सा टाइटल। मैंने सिंपली लिख दिया है जी बुक टाइटल में क्यूट जर्नल नोटबुक, ठीक है। अब साइट आप सब टाइटल पे नीचे आ जाएं, आप यहाँ पे हम कुछ इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। मैंने सिंपली लिख दिया जी आके cute journal notebook for kids, उसके बाद 50 पेजेस एंड 7.5 टाइम्स 9.25 इंचेस के अंदर जो है इसका साइज़ है, ठीक है। सब टाइटल में उनको ये लोगों को नज़र आ जाएगा what exactly they are getting. उसके बाद नीचे आ जाए, आपको सीरीज़ दिखा रहा है, ये बुक किसी सीरीज़ का हिस्सा नहीं है, एडिशन नंबर की भी आपको ज़रूरत नहीं। जहाँ तक ऑथर की बात है, अगर आप अपना नाम लिखना चाहते हैं तो अपना नाम लिख लें। बहुत सारे लोग जो हैं वो पेन नेम लिखते हैं, लेकिन पेन नेम लिखने से पहले आप मेक श्योर कर रहे हैं कि आप किसी की कॉपीराइट को इन्फ्रिंज तो नहीं कर रहे हैं, किसी की प्राइवेसी को इन्फ्रिंज तो नहीं कर रहे हैं, या किसी और ने ऑलरेडी वो नाम तो नहीं लिखा हो। तो ज़रा मेक श्योर करके यूनिक सा यहाँ पे नाम लिख लें अगर आपने अपना नाम नहीं लिखना है एज ए पेन नेम। अगर अपना नाम लिखना है, फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम लिख लें, दैट्स फाइन। तो मैं यहाँ पे एक पेन नेम लिख लेता हूँ, ठीक है जी। मैंने यहाँ पे सिंपल सा एक पेन नेम लिख लिया है, लवली फर्स्ट नेम में, मिडल नेम में मैंने क्यूट लिख दिया है और लास्ट नेम में जर्नल्स लिख दिया। मैं पूरी वैसे सीरीज़ भी बनाने का सोच रहा हूँ, इसलिए मैंने ये पेन नेम रख लिया लवली क्यूट जर्नल्स के नाम से, ठीक है। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करें, कंट्रीब्यूटर कोई और कंट्रीब्यूटर नहीं है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। नीचे यहाँ पे आपने डिस्क्रिप्शन देनी है इस बुक के बारे में। आप चैट जीपीटी के ऊपर भी जाके डिस्क्रिप्शन इसके लिख सकते हैं कि मेरी किड्स की बुक है, उसके डिस्क्रिप्शन मुझे लिख दो। चैट जीपीटी भी आपको लिख के दे देगा। तो मैंने जो डिस्क्रिप्शन लिखी है वो सिंपल डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिख देता। अच्छा जी, ऊपर सबसे पहले जो डिस्क्रिप्शन के ऊपर जो टाइटल जो नज़र आता है ना, उसको सबसे पहले मैं थोड़ा सा ऐसे इसको बोल्ड करता हूँ। The adorable animal themed notebook is the ideal choice for school, guaranteed to bring a smile to your child face, right? ठीक है जी। उसके बाद एंटर प्रेस करें। अब यहाँ पे स्पेस आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं डिफरेंट और डिस्क्रिप्शन लिख देता हूँ। ये डिस्क्रिप्शन के अंदर टाइटल के तौर पे मैंने इसको लिख दिया। ठीक है, आप देख सकते हैं this notebook is perfect for your child school adventure with 50 pages to fill. Your little one will have plenty of room to jot down their thoughts, doodles and ideas. At 7.5 times 9.25 inches, it is just the right size for the hands, for their tiny hands to carry around, and with durable covers that can withstand even the most rambunctious playtime. Okay जी, तो अब ये आप पूरा लिख सकते हैं। मैंने चैट जीपीटी से इसको लिखा है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ठीक है, चैट जीपीटी में जाके मैंने उससे कहा कि मुझे मैं किड की किताब लिख रहा हूँ, एक Journal Book लिख रहा हूँ, उसके मुझे डिस्क्रिप्शन लिख दो, तो चैट जीपीटी ने मुझे सिंपल डिस्क्रिप्शन लिख दिया है। ठीक है, वो लिखने के बाद उसके बाद आप सिंपली इसको डाउन करें। पब्लिशिंग राइट्स की बात है और ये I own the rights because ये हमने खुद ही बनाई है, किसी और ने नहीं बनाई है और हम किसी के कॉपी राइट्स को इन्फ्रिंज भी नहीं कर रहे हैं, ना हमने कोई ऐसी चीज़ें इसके अंदर डाली हैं कि जो किसी और की प्रॉपर्टी हो। तो simply I own the copyright लिख दूंगा। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जो नीचे आप आ जाएँ कीवर्ड्स के बारे में, तो मैंने सिंपली किया क्या है कि मैंने ये कीवर्ड्स कुछ लिए हैं। कीवर्ड्स का बेसिक तरीका आपको बता देता हूँ किड्स की किताब के बारे में। लेट्स से किड्स राइटिंग जर्नल मैंने सिंपली यहाँ पर आकर लिखा, तो इसमें ड्रॉप डाउन में आपको कई चीज़ें नज़र आती हैं जो आपको और लोग भी इसको चीज़ों को सर्च कर रहे हैं। तो आप किड्स राइटिंग जर्नल जो है, एक तो आपका ये हो गया, ठीक है जी, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और मैं सिंपली इसको यहाँ से कॉपी करके उठा लेता हूँ। इस तरह से ये तरीका है कि आप सिंपली यहाँ पे आके लिखें kids writing journal, kids journals, kids stories, इस यहाँ आप देख रहे हैं। तो इस तरह से आप लिख के जो डिफरेंट सजेशंस आपको आती हैं उनको आप कीवर्ड के तौर पर लिख सकते हैं। तो मैं सिंपली इसको यहाँ से पकड़ के वापस आता हूँ बुक के अंदर यहाँ पे और सिंपली यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। इसी तरह से डिफरेंट मैंने कीवर्ड्स को सर्च किया है, मैं तकरीबन छः या कीवर्ड जो है इसके अंदर और लिख देता हूँ। ठीक है जी, आप ये देख सकते हैं कि मैंने क्यूट एनिमल थीम नोटबुक है, चाइल्ड स्कूल नोटबुक है, ड्यूरेबल नोटबुक फॉर किड्स है, 50 पेज नोटबुक फॉर किड्स है, नोटबुक फॉर किड्स ड्राइंग है, पोर्टेबल किड्स नोटबुक है। ठीक है जी, इस तरह से आपने डिफरेंट जो तरीका मैंने आपको दिखाया है अमेज़न पे जाके इस तरह लिख के जो पॉपुलेटेड हो रही होंगे डिफरेंट सर्च, आप जो हैं इस तरह से डिफरेंट कीवर्ड्स जो हैं वो आप लिख सकते हैं, रेलेवेंट हो जो किताब आप लिख रहे हैं। ये लो कंटेंट बुक है, it is very very simple, तो दैट्स फाइन। नेक्स्ट है जी कैटेगरी। तो कैटेगरी के दो कैटेगरी सेलेक्ट करनी होती है। उसके बाद जाएँ हम लिखते हैं जी जुवेनाइल नॉन फिक्शन, क्योंकि ये छोटे बच्चों के लिए है, जुवेनाइल्स में आते हैं। तो उसके ऊपर आके अगर हम यहाँ पे एनिमल्स के ऊपर क्लिक करें, अगर मैं इसको डाउन करूँ तो यहाँ से हम कोई भी डिफरेंट एनिमल्स का हम थीम ले सकते हैं। यहाँ से लेट से चलें जी, मैं यहाँ से ले लेता हूँ मैमल्स। इसमें डिफरेंट मैमल्स की मैंने इमेजेस रखे हैं, आपने देखा है कवर के ऊपर। उसके बाद आप ऑल द वे अप आएँ, इसको एनिमल को हम क्लोज करते हैं और हम ठीक है जी, इसी के अंदर अगर हम ऑल द वे डाउन आएँ तो यहाँ पर एक और है लैंग्वेज आर्ट्स की कैटेगरी है। इसके ऊपर अगर हम आके देखते हैं कि हमें यहाँ से कोई चीज़, ये राइटिंग जर्नल हमें मिल गया, दैट्स फाइन। तो इसको हम सेव कर लें तो दैट्स फाइन। ठीक है जी, ये हमने एनिमल्स कैटेगरी के अंदर juvenile non fiction non fiction main category, उसके अंदर हमने एनिमल सेलेक्ट किया, फिर हमने मैमल सेलेक्ट किए, फिर जुवेनाइल नॉन फिक्शन में एक और कैटेगरी है लैंग्वेज आर्ट्स के नाम से, उसके अंदर मैं जनरल राइटिंग सेलेक्ट कर ली।
उसके बाद आपको कह रहा है does your book classify as one of these type, तो हमने सिंपली ये कह रहे हैं लो कंटेंट ई बुक, ठीक है, ये book journal note pens and planners, of course low content book है, तो इसको यहाँ से हमने ये सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद ऑल द वे डाउन आए, does this book contain language situation और इमेज इनअप्रोप्रिएट फॉर चिल्ड्रन, नहीं बिल्कुल नहीं है, तो इसको ऊपर नो पे क्लिक करें, सेव एंड कंटिन्यू करें। ठीक है जी, आगे वो आपको पूछ रहा है कि जी choose the best option for your book, publish without an I S B N, I S B N number हमारा नहीं है तो इसमें आपको ये लो कंटेंट बुक्स के अंदर इसके अंदर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नीचे आप आ जाएं पब्लिकेशन डेट, तो इसके ऊपर आप सिंपली वही डेट रख लें जिस डेट को आप ये बुक बना रहे हैं, क्योंकि अमेज़ॉन फिर भी सेवन टू टू आवर्स तो लेता है ना इसको अप्रूव करने के लिए, तो दिस इज़ फाइन। उसके बाद आप प्रिंट ऑप्शन पे आ जाएं तो मोस्टली जो है black and white interior with white paper यही सिलेक्ट करना है, ये ऑलरेडी सिलेक्ट हुआ है तो इसको आपने नहीं छेड़ना है, ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पे जो ट्रिम साइज़ की बात कर रहा है, सिंपली हम सिलेक्ट डिफरेंट साइज़ की बात करेंगे तो हमारी जो बुक थी वो इस साइज़ की थी, अगर आपको याद हो, ये मोस्ट स्टैंडर्ड ट्रिम साइज़ 7.5.9.25। अगर मैं वो इमेज खोलूँ, ये आप देख रहे हैं 7.5 9.25 इस साइज़ की हमारी ये बुक थी, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है जी, नीचे आ जाए ब्लीड सेटिंग्स में, तो हमने जो है वो नॉन ब्लीड नहीं ब्लीड बनाई थी पीडीएफ ओनली, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। पेपर बैक कवर फिनिश जो है वो उसमें दो ऑप्शन दे रहा और था कि मैट है या ग्लॉसी या मोस्ट ऑफ फिंगर प्रिंटिंग के लिए है आपके लिए, तो या मैट या ग्लॉसी दोनों काम करते हैं, तो ये ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हुआ है, दैट्स फाइन, हम गोना सेलेक्ट दैट। उसके बाद आप नीचे आ जाए, मैन्यूस्क्रिप्ट की बात कर रहे हैं तो आप अपलोड पेपर बैक मैन्यूस्क्रिप्ट जो है आप उसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आप अपनी वो बुक उठाएंगे जो आपने 50 के 50 पेजेस जो है सेव किए थे। ये माई जर्नल नोटबुक मैंने उठा ली, इसको ऊपर के ऊपर क्लिक किया, अब ये अपलोड कर रहा है हमारे मैन्यूस्क्रिप्ट को। उसके बाद हम सिंपली अपना कवर जो है वो अपलोड करेंगे। ठीक है जी, ये सक्सेसफुली सेव हो गया है। उसके बाद आप नीचे आ जाएं, उसके बाद आप नीचे आ जाएं, बुक कवर की बात कर रहा है तो अपलोड ए कवर, यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर रहे हैं। वो द रीज़न इज़ कि हमने ऑलरेडी उसको बना रखा है, तो हम gonna come all the way down और ये हमारा बुक का कवर था, ओपन के ऊपर क्लिक करें। अब लो जी वो अपलोड कर रहा है, दैट्स फाइन। लो जी cover upload is successfully processing your file. Okay जी, नीचे आ जाओ, कह रहा है does your cover include a bar code, इसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है चेक, क्योंकि बार कोड तो उसके अंदर ऑलरेडी हमारा नहीं है। लॉन्च प्रीव्यू, इसके ऊपर क्लिक करके हम चेक करते हैं कि बुक का प्रीव्यू कैसे लगेगा। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें। ये लीजिए हमारा कवर जो है लुक्स फैंटास्टिक। ये देखें, ये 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 ऊपर हमारे रूलर नज़र आ रहे हैं, तो बिल्कुल everything is really right inside it. ठीक है, पेपर बैग दिखा रहा है, क्यूट जर्नल नोटबुक दिखा रहा है, authored by lovely cute journal, जो मैंने अपना पेन नेम रखा था। ठीक है, उसके बाद अगर हम इसको स्क्रॉल यहाँ से स्क्रॉल राइट करें तो हमारी बुक अंदर से इट लुक्स परफेक्टली फाइन। ये देखें, ये मंकी और जिराफ के जो मैंने इमेजेस लिए थे बिल्कुल हमारे बिल्कुल रूलर के अंदर हैं, तो इट लुक्स परफेक्टली फाइन। हम अगले पेजेस पे जाएंगे तो आपको बिल्कुल नेक्स्ट, ये आप देख रहे हैं टू ऑफ थ्री, तो फिफ्टी के फिफ्टी पेजेस आपको इसी तरह से नज़र आएंगे। ये आप देख रहे हैं इट वर्क्स परफेक्टली फाइन, हर चीज़ लुक्स परफेक्टली फाइन। अगर हम देख रहे हैं एवरीथिंग इज फाइन, तो what we gonna do, gonna simply click on approve. उसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करें, आपको पब्लिशिंग डेट आपकी दिखा रहा है, सारा कुछ दिखा रहा है। We gonna go all the way down. ये आपका देख लें, आपका अपलोड है cover, you have already print, आपका बुक कवर भी अपलोड हो चुका है, विच लुक्स फैंटास्टिक। अच्छा, अब यहाँ पे समरी आपको दिखा रहा है, your printing cost will be two dollar fifteen cent. जब कोई लोग हमसे ख़रीदेंगे तो अमेज़ॉन जो है उस पर ये कॉस्ट करेगा।
हमारी बुक के ऊपर, क्योंकि लोगों ने जो उसको प्रिंट करना है किताब को, ये प्रिंट के लिए है, तो दैट्स फाइन। तो हमें जितने पैसे हम चार्ज करेंगे उसमें से अमेज़ॉन पैसे काट के हमें बाकी पैसे जो हमारे बनते होंगे वो हमें दे देगा। यहाँ पे आपको पेज काउंट 50 दिखा रहा है, ये ट्रिम साइज़ भी दिखा रहा है, paper back cover finish matte है, ब्लीड सेटिंग दिखा रहा है, ब्लीड पीडीएफ ओनली, ठीक है जी, black and white interior with white paper, that's perfectly fine. उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें। उसके बाद आप नीचे आए, ऑल टेरिटरीज़ की बात कर रहा हूँ, ऑफकोर्स हमें ऑल टेरिटरीज़ में दिखाना है, आप किसी खास लोकेशन पे नहीं दिखाना चाहते। प्राइमरी मार्केट प्लेस आपको अमेजॉन डॉट कॉम पे दिखा रहा है, और लोकेशन भी है अगर आप किसी और लोकेशन में दिखाना चाहते हैं, लेकिन मैं अमेजॉन डॉट कॉम को ही सिलेक्ट करूँगा। प्राइसिंग एंड रॉयल्टी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर आप नीचे आ जाएं, यहाँ पे अमेज़न आपको बता रहा है कि जी जो मिनिमम प्राइस है वो थ्री डॉलर फिफ्टी एट सेंट है, मैक्सिमम लोग दो सौ पचास डॉलर तक जो है <laughs> वो बुक की प्राइस रख सकते हैं, जिनकी अगर बुक उस लेवल पे हो, लेकिन इतनी लो कंटेंट की बुक को दो सौ पचास डॉलर उसके कोई भी पे नहीं करेगा। तो अब मैं यहाँ क्या करूँगा, मैं यहाँ पे minimum three dollar fifty eight cents है, तो मैं यहाँ पे सिंपली, क्योंकि अगर पहली बुक आपकी हो तो कम से कम प्राइस रखें, ज़ाहिर है मिनिमम प्राइस से ज़्यादा रखें, तो मैं सिंपली यहाँ पे कहता हूँ कि जी four dollar and twenty nine cents, let's say अगर मैं फोर डॉलर ट्वेंटी नाइन सेंट्स पे रखूँगा तो प्रिंटिंग कॉस्ट दो डॉलर पंद्रह सेंट आएगी जो अमेज़ॉन चार्ज करेगा ऑलरेडी उसके अंदर से। उसके बाद रॉयल्टी आपकी बनेगी फोर्टी टू सेंट्स, और इसी तरह से आप यहाँ से प्राइस बढ़ाते जाएँ, आपकी रॉयल्टी बढ़ती जाएगी। लेकिन इनिशियली आप इतनी ही रखें, ये लिटिल बाय लिटिल जब आपकी पाँच दस किताबें हो जाती हैं तो बड़ा पैसिव इनकम आप बनानी शुरू कर देते हैं इसके ऊपर। अगर मैं इसके ऊपर यहाँ पर लेट्स से मैं करता हूँ जी फाइव डॉलर ट्वेंटी नाइन सेंट्स, आप ये देखेंगे, fine let me just put down five dollar and twenty nine cents, तो फिर आपकी रॉयल्टी जो है एक डॉलर दो सेंट आपको ईच बुक की सेल की मिलेगी, कंसिडरिंग वही प्रिंटिंग प्राइस है, सिक्सटी परसेंट रॉयल्टी है, ठीक है। इस तरह से आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसको सिंपली फोर डॉलर और ट्वेंटी नाइन सेंट ही रखूँगा अभी, क्योंकि पहली बुक है तो पहली बुक पे इतने मुझे कोई मसला नहीं है इतने पैसों का, मेरी कस्टमर बेस बनेगी। जब मैं अगली बुक लॉन्च करूँगा, जितने भी पहले कस्टमर बने होंगे, जितनी ज़्यादा प्राइस कम होगी, उतने ज़्यादा लोग अट्रैक्ट होंगे, उन सबको मैं रीसेल कर सकता हूँ ये बुक अपने नए कस्टमरों को, कि मैंने ये बुक भी थी, उनको मेरी पिछली बुक्स भी नज़र आएंगी, मेरी वो जिसको कहते हैं ना मेरे प्रोफाइल के अंदर आएंगे, दूसरी बुक्स भी खरीद सकेंगे, और ये आपकी पड़ी रहती हैं बुक्स हमेशा के लिए अमेजोन पे, bring you the consistent income, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिफरेंट कंट्रीज़ में क्या प्राइस होगी, अमेजॉन ऑलरेडी इसके अंदर पॉपुलेट कर देता है कि डिफरेंट कंट्रीज़ में आपकी बुक इस प्राइस से बिकेगी, लेकिन आप यहाँ से आके अपनी मर्ज़ी से इनको चेंज भी आप कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। उसके बाद कम डाउन और स्क्रॉल द वे डाउन, आपको बता रहा है कि it can it can take up to seventy two hours लगेंगे आपकी बुक को पब्लिश होने में, ठीक है ना। लोग उसको उसके बाद परचेज कर सकेंगे। रिक्वेस्ट है बुक प्रूफ नहीं, that's fine, we are good. और वंस we done all that, उसके बाद पब्लिश योर पेपर बैक बुक, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, ये लीजिए, ठीक है। Your paper back has been submitted, cute journal notebook, cute journal notebook for kids, fifty pages है, और ये उसका साइज दिखा रहा है, ये प्राइस दिखा रहा है, ये मेरा पेन नेम दिखा रहा है। नेक्स्ट वो बता रहा है कि वो will review your book to ensure it meets KDP guidelines for book details, content and quality, ठीक है ना। ये कह रहे हैं if it is pass our review it can take up to seventy two hours to be available for purchase on Amazon, if it does not pass our review we will email you. अगर खास खुदा ना खास्ता आपकी बुक में कोई इशू है, अगर वो उनका क्वालिटी टेस्ट पास नहीं करती है तो आपको ईमेल करेंगे जिसके अंदर ये ये इश्यूज हैं, आप उसको फिक्स कर लें।
ठीक है, publish your book as a Kindle e book भी है, यहाँ से आप किंडल की ई बुक भी स्टार्ट कर सकते हैं, उसकी भी मैंने पूरा ट्यूटोरियल बना रखा है आप लोगों के लिए। ये लीजिए, आपके सामने मैंने पूरी बुक बना के पब्लिश कर दी है। अब कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो आपको रोक सकी हो, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन है। जाएँ, कंसिस्टेंटली काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी, ये जर्नल लो कॉस्ट बुक्स हैं, इनको आप ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करें अपनी अमेज़ॉन की प्रोफाइल में, अपनी के डी बी के प्रोफाइल में as a paper back book. और यकीन कीजिए कि आप दुआएं देंगे तीन से छः महीने के बाद जब आपको कंसिस्टेंट इनकम आना शुरू हो जाएगी। ठीक है जी, thank you so much for watching this video. अगर आपको इसमें कुछ वैल्यू नज़र आई तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन मुझे पूछें, अपनी फीडबैक दें, उससे मुझे बहुत खुशी होगी और यूट्यूब के एल्गोरिथम में मेरी इस वीडियो को ऊपर आने में भी हेल्प होगी ताकि और ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके और और ज़्यादा लोगों की मदद हो सके। Thank you so much again for taking the time and watching this video जी। आपसे इंशाल्लाह अगली वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।